नमस्कार, cnews bharat में आप सभी का स्वागत है। बड़ी खबर राजधानी लखनऊ से, जहां धरना स्थल इको गार्डन में उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ के प्रदेश अध्यक्ष शिवकुमार शुक्ला के नेतृत्व में समायोजन सहित अन्य कई मांगों को लेकर बड़ी संख्या में शिक्षा मित्रों ने जबरदस्त प्रदर्शन किया। लगभग एक लाख की संख्या में पहुंचे शिक्षा मित्रों ने सीएम आवास के घेराव का ऐलान किया तो पुलिस प्रशासन के हाथ पांव फूल गए। आनन फानन में इको गार्डन रोड पर दोनों तरफ बैरिकेटिंग कर कई ट्रक पी एस सी तैनात कर दी गई। वहीं इको गार्डन गेट पर भी बैरिकेटिंग कर भारी मात्रा में पुलिस बल तैनात कर दिया गया। शिक्षा मित्र के आक्रोश को देखते हुए पुलिस प्रशासन द्वारा आनन फानन में उत्तर प्रदेश शिक्षा मित्र संघ प्रदेश अध्यक्ष शिवकुमार शुक्ला के साथ उनके प्रतिनिधि मंडल को शासन स्तर पर वार्ता के लिए ले जाया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के गोरखपुर दौरे के चलते प्रतिनिधि मंडल की मुख्यमंत्री के सचिव से वार्ता कराई जा रही है। वहीं इको गार्डन में डटे शिक्षा मित्रों ने कहा कि इस बार आश्वासन नहीं, शासनादेश चाहिए। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता उमेश विश्वकर्मा की ये ग्राउंड रिपोर्ट।
हम इस बार हम
आप देख रहे हैं कि इस समय राजधानी लखनऊ के धरना स्थल इको गार्डन में भारी संख्या में शिक्षा मित्र डटे हुए हैं, नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं, अस्थायी रूप से ये लोग नौकरी की।
हमारा कहना यह है, हमारा तेरह की बात है, इस बार नहीं जाएंगे, चाहे कुछ भी कर ले जी।
आप लोग का प्रतिनिधि मंडल गया हुआ है वार्ता करने।
गया तो है, ये हर बार जाता है, लेकिन कभी कुछ नहीं हुआ। कभी ये हमारे धोखा देते हैं और कहते हैं वार्ता हो गई करके हमारे नेताओं को प्रताड़ित, ये हमारे नेताओं को प्रताड़ित करते हैं, हम तुम्हारी जांच कराएंगे, ये कराएंगे, इसलिए वो अब की हम लोग जाने वाले नहीं है। आपकी पैसा
बराबर की योग्यता, बराबर की योग्यता।
इस राम राज्य में सबसे ज्यादा योगी जी ने शिक्षा मित्रों का किया है।
सात साल है,
हर तरफ से योगी हर तरफ से, हर तरफ से शोषण शिक्षा मित्रों का।
सात साल साल से मर रहे हैं सेवा करते करते, बराबर की डिग्री, एक को दस हजार, एक को अस्सी हजार, ये कहाँ का नियम है? बराबर ड्यूटी कर रहे हैं।
किताबें कभी है, अगर ये किताबें कभी है
ज्यादा मित्रों से दुनिया का कोई काम यूपी गवर्नमेंट में नहीं, शिक्षा मित्रों ने न किया हो, सारा काम
इतना गुस्सा है, बरसों से ये लोग अपने मांगों की मांगों को लेकर। आप देख रहे हैं कि प्रदेश के हजार हजारों की संख्या में शिक्षा मित्र यहाँ इको गार्डन धरना स्थल पर पहुंचे हुए हैं, अपनी नौकरी की मांग कर रहे हैं, अस्थायीकरण की मांग कर रहे हैं। यहाँ पर महिला शिक्षक में शिक्षा मित्र भी हैं, इनसे हम बात करना चाहेंगे। आप कहाँ से आई हैं?
लखनऊ से।
क्या कहना चाहेंगे?
सर, ये मैं कहना चाहती हूँ कि जब हम लोग की नियुक्ति हुई थी शिक्षा मित्र पद पर, तो हम लोग अपने गांव, अपने शहर सभी में नंबर वन पे थे। तब हम लोगों की मेरिट बनी थी। इसके बाद हम लोग का समायोजन हुआ। समायोजन पर हम लोगों की सैलरी हो गई थी चालीस हज़ार रुपये। लेकिन केस में क्या हुआ हम लोगों को नहीं पता है।
सभी लोगों ने हम लोगों को अयोग्य घोषित कर दिया।
ये तो बात वही है, पहले खाना खिला दिया फिर उल्टी करा दिया।
हाँ, अयोग्य घोषित कर दिया। आज हम लोग वही काम कर रहे हैं दस हजार में, और जब हम लोगों को सहायक अध्यापक के लिए कहा जाता है हम लोग अयोग्य हैं। ये बात हम लोगों को समझ में नहीं आ रही है। हम लोग रोते हैं, गाते हैं, हम लोग कितने लोग मर चुके हैं, हजारों की संख्या में लोग मर चुके हैं, लेकिन योगी जी को दिखता नहीं है कुछ भी, कुछ भी नहीं दिख रहा है।
क्या लगता है इतनी बड़ी संख्या में आज आप लोग यहाँ पर आए हो तो सरकार झुकेगी?
पता नहीं क्योंकि कितनी बार आ चुकी है इतनी संख्या।
उम्मीद हम लोग हमेशा करते हैं, पर हम लोग को कभी भी आश्वासन के अलावा कुछ नहीं मिलता है। लेकिन आज हमारे बीच में जितने भी शिक्षा मित्र हैं, शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में हम लोग यहाँ इकट्ठा हुए हैं। आज हमें बहुत उम्मीद है कि शायद योगी जी सरकार हमें कुछ समझे, क्योंकि दस हज़ार में आज के समय पे हमारा गुजारा होना बहुत ही मुश्किल है। अपने परिवार का पालन पोषण मैं किस तरह से कर रही हूँ मैं भी जानती हूँ। कोविड में मैंने अपने पति को खोया है और मेरे ऊपर मेरे बेटे की जिम्मेदारी है, और मैं किस तरह से दस हज़ार में गुजारा कर रही हूँ ये मैं जानती हूँ। योगी जी से मुझे बहुत उम्मीद है, कम से कम एक मान सम्मानजनक मानदेय दिया जाए, अन्यथा हम तो यही चाहेंगे कि जिस तरह से एक टीचरों का मान सम्मान है, हम लोग को मान सम्मान दे के एक उचित मानदेय या वेतन दिया जाए। मैं यही चाहती हूँ कि हमें भी समाज में जीने का हक दिया जाए। दस हज़ार में हमारी बहुत ही दयनीय स्थिति है, हमारी स्थिति को वो समझे कि हम भी उनकी बहन बेटी की तरह है, हम लोग किस तरह अपने परिवार को पाल रहे हैं ये वो अच्छी तरीके से समझ सकते हैं कि दस हज़ार में आज के ज़माने में गुजारा होना बिल्कुल मुमकिन नहीं है।
निश्चित रूप से आप देख सकते हैं कि आज शिक्षक दिवस है और आज के दिन इन शिक्षा मित्रों ने सरकार पर जो आज चोट की है, शिक्षक के नाम पर जो चोट की है, शिक्षक के सम्मान के नाम पर जो चोट की है, निश्चित रूप से इनका हक अधिकार इनको मिलना चाहिए। और आप देख सकते हैं कि हजारों की संख्या में यहाँ पर ये लोग खड़े हुए हैं। इनका प्रतिनिधिमंडल शासन स्तर पर वार्ता के लिए गया हुआ है। निश्चित रूप से आप देख रहे हैं कि पूरा इको गार्डन खचाखच शिक्षा मित्रों से भरा हुआ है। रोड चारों तरफ रोड जाम हो गई है। इनके इतने वाहन यहाँ पर प्रदेश के कोने कोने से भर भर वाहनों से आए हुए हैं। सड़क पर वाहन खड़े हुए हैं। आवागमन लोगों का गड़बड़ हो चुका है और पुलिस प्रशासन द्वारा जगह जगह बैरियर लगाकर इन लोगों को रोक दिया गया है। क्या कहना चाहेंगे भैया?
जी, मैं ज़हीर आलम, शिक्षा मित्र, जिला बिजनौर से हूँ। मोदी जी, योगी जी, मत करो अपने हाथों की लकीरों पर इतना गुरूर।
ऊपर कर लो।
मोदी जी, योगी जी, मत करो अपने हाथों की लकीरों पर इतना गुरूर। किस्मत तो उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते। ये जो शिक्षा मित्र हमारे भाई बहन आए हुए हैं, इनके अखिलेश सरकार ने चालीस हज़ार रुपये करके इनका समायोजन किया था। इन्होंने राजनीति के तहत हमारे चालीस से दस हज़ार रुपये कर दिए हैं। और हमारे बेसिक शिक्षा मंत्री जी जो हैं इसी सरकार के संदीप सिंह जी, उन्हें सिर्फ योगी जी ने एक बात रटा रखी है कि आपको सिर्फ ये कहना है पैंतीस सौ से हमने दस हज़ार कर दिए हैं, पैंतीस सौ से दस हज़ार कर दिए हैं। उन्हें एक रटन तोता बना दिया गया है। एक बार भी उन्होंने किसी सदन में ये नहीं बोला है कि हमने चालीस हज़ार से इनके घटा के दस हज़ार कर दिए हैं। बारह हज़ार साथी हमारे आज हमारे बीच में नहीं है। जब से इस जब से ये सरकार आई है हमारे बारह हज़ार साथी इस बीच से चले गए हैं। इसीलिए उस पर मैं एक शेर अर्ज करता हूँ। मोदी जी, योगी जी, तुम्हारी झूठी ये कैसी मक्कारी है, आप दोनों ने हिंदुस्तान की जनता बना दी भिखारी है। बारह हजार शिक्षा मित्रों को आप दोनों के झूठ ने मार डाला है। बारह हजार शिक्षा मित्रों को आप दोनों के झूठ ने मार डाला है और शिक्षा मित्रों को आपने राजनीति की बलि चढ़ा डाला है।
अच्छा, एक बात व्यक्तिगत मैं पूछ रहा हूँ, लोकसभा चुनाव में जो हश्र हुआ है भारतीय जनता पार्टी का, कहीं आप लोगों का गुस्सा तो नहीं था?
गुस्सा नहीं था। हम सिर्फ हम यहाँ कोई लड़ने नहीं आए हैं, योगी जी को हम नीचा दिखाने नहीं आए हैं, कोई हार जीत का खेल नहीं है। सिर्फ हम अपने बच्चों के, अपने परिवार के सुरक्षा के लिए आए हैं कि हमारा भविष्य सुरक्षित कर दीजिए। दस हजार रुपये में हम अपने बच्चों का, परिवार का दवाई दारू का खर्चा भी नहीं उठा पा रहे हैं। पढ़ाना पढ़ाना लिखाना और खिलाना तो बहुत दूर की बात है। इसलिए मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारी बात उन तक पहुंचाएं और हमें सम्मानजनक मानदेय या हमें परमानेंट या समायोजन की व्यवस्था हमारे लिए की जाए। आज हमें जो समाज में देखा जाता है बड़ी बुरी निगाह से, बड़ी बेइज्जती, सरकार ने हमारी इतनी बेइज्जती करी, बार बार inter pass, inter pass, inter pass, उसी के ऊपर से है। मर मर के समाज में जी रहा है शिक्षा मित्र, अपमान का घूंट चुपचाप पी रहा है शिक्षा मित्र। और मोदी जी पच्चीस साल की मेहनत का हमें क्या मिला है सिला? मोदी जी पच्चीस साल की मेहनत का हमें क्या मिला है सिला? अब आतंकवादी की निगाह से देखता है हर आदमी हर जिला। तो इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आप हमारी पीड़ा को समझें और हमारी हमारी जो बात है योगी जी तक पहुँचाएं और हमारी समस्याओं का निदान कराएं।
निश्चित रूप से आप लोग का संघर्ष बड़ा लंबा संघर्ष है और जीवन के बड़े उतार चढ़ाव आप लोगों ने देखे हैं। अभी पिछले बार जब आप लोग का धरना प्रदर्शन हुआ था तो उस समय आश्वासन भी दिया गया था आप लोगों को, किंतु क्या हुआ उस आश्वासन का?
कमेटी भी बनी थी, अभी तक आश्वासन कुछ निर्णय नहीं निकल पाया है। सरकार केवल आश्वासन आश्वासन पर आश्वासन दे रही है, लेकिन आज तक कोई निर्णय उसका निकला नहीं है। हम लोग बाध्य होकर के आज पाँच सितंबर को इस लखनऊ के धरती पर आए हैं धरना देने के लिए। यदि यदि सरकार इसी तरह कमेटी अगर बनती रहेगी, कोई इसका निष्पन्न परिणाम नहीं निकलेगा, तो हम शिक्षा मित्र बेचारे क्या करेंगे बताइए।
आप किस जिले से हैं?
हम जौनपुर जिले से हैं।
जौनपुर से। आप भैया किस जिले से हैं?
सर हम मिर्जापुर जिले से हैं।
मिर्जापुर से। और भैया आप किस जिले से हैं?
सीतापुर से सर, सीतापुर।
सीतापुर, सोनभद्र से।
सोनभद्र से हैं। कुशीनगर जिले से।
आप देख सकते हैं कि प्रदेश के कोने कोने से लोग आए हुए हैं। जी भैया क्या कहना चाहते हैं?
जी हम ये कहना चाहते हैं जी हम ये कहना चाहते हैं कि सर इस सरकार में उप मुख्यमंत्री जिस कमेटी के सबसे बड़े मेंबर और अध्यक्ष बनाए गए हों, आदरणीय दिनेश शर्मा जी, उस कमेटी की रिपोर्ट आज तक बाहर नहीं आई।
भैया क्या कहना चाहते हैं?
दो हज़ार अठारह में जो हमने धरना किया, फिर कमेटी का खेल हम लोगों को खिलाया गया और उसी आश्वासन पर दो साल बाद हम लोग फिर धरना करने के लिए आए और इस भारतीय जनता पार्टी के कौशल किशोर जी ने एक अपना धरना प्रदर्शन करके शिक्षा मित्रों की भीड़ को बुला करके हम लोगों को गुमराह किया गया। और जितने भी मिनिस्टर हैं, हम लोगों के पास यूट्यूब चैनल पे उनके वर्तमान की भाषण टेप हैं, उन्होंने ये कहा कि आपकी बात मुख्यमंत्री तक पहुंचाई जाएगी और आप लोगों का समायोजन किया जाएगा, आप लोगों के वेतन में वृद्धि की जाएगी, लेकिन केवल कोरा कागज ही रह गया। और मैं उस कमेटी को धन्यवाद देना चाहता हूं जिसमें दिनेश चंद्र शर्मा जी आज मुख्यमंत्री मंत्री भी नहीं हैं और हाई पावर कमेटी के प्रधान अध्यक्ष बनाए गए थे हम लोगों के मैटर को सॉल्व करने के लिए, लेकिन आज तक उस कमेटी का पिटारा खुला नहीं।
आप लोग का प्रतिनिधि प्रतिनिधिमंडल वार्ता के लिए गया हुआ है, क्या लगता है, क्या उम्मीद है इस बार?
जी सर, ईश्वर से यही प्रार्थना है कि हम लोगों की कमेटी शांतिपूर्ण तरीके से इको गार्डन में जो धरना कर रही थी उसमें सरकार की तरफ से कुछ लोगों का बुलावा आया और कमेटी गई है। इस शांतिपूर्ण अवस्था में जो धरना चल रहा था उनके द्वारा कोई प्रतिनिधि यहाँ आया नहीं, मजबूरी में हमको ले जाने के लिए बुलावा आया, हम लोग वहाँ गए हैं। भगवान से ही प्रार्थना करते हैं कि ये धरना शांतिपूर्ण चलता रहे जब तक हम लोगों की मांग न पूरी हो, हमारे नेता वहाँ से वार्ता करके वापस ना आ जाएं।
ये भैया क्या कहेंगे?
हाँ, आदरणीय अध्यक्ष जी इसलिए गए हैं कि हमारी अगर मांग मानी जाएगी, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी गोरखपुर में शायद हैं, गोरखपुर में, तो वहाँ हम लोग इसलिए गए हैं कि वो क्या करना चाहते हैं, उनकी मंशा क्या है। लेकिन अब की लड़ाई आर पार की है, वहाँ जाने से कुछ नहीं होगा। अभी फिर आएंगे, अगर मन, मन की बात होगी तो हम लोग मानेंगे।
वेरी गुड,
तो क्या अगर वार्ता असफल होती है तो आप लोग यहाँ डटे रहेंगे?
डटे रहेंगे, बिल्कुल डटे रहेंगे।
एक महीने एक महीने तक जाने वाले नहीं हैं अब की में, अब की दिखा देंगे।
भगोना भगोना गैस लेके आए हैं।
हाँ, अब की सब लेके आए हैं हम लोग, घर में बता के आए हैं। हाँ, माननीय मुख्यमंत्री जी।
आप देख सकते हैं कि भगौना, सतुआ, पिसान, राशन पानी ये लोग लेके इस बात चाहिए भैया।
शासनादेश चाहिए, इसलिए हमको शासनादेश चाहिए कि जब हम लोगों के लिए प्रधानमंत्री जी बनारस में गए थे, वो हमारे देश के मुखिया हैं और हम लोगों से ये बोले थे कि आप लोग शिक्षा मित्रों को पक्का रोजगार देंगे। हम लोग तो यही जानते थे कि भाजपा सरकार जहाँ जहाँ है कुछ जहाँ अच्छा दिया है, कम से कम सम्मानजनक मानदेय दिया है, लेकिन जब हम लोग उनको जिता करके भेजे, प्रधानमंत्री बनाए, उसके बाद से शिक्षा मित्रों के पक्का रोजगार, जो इसको पक्का रोजगार था उसका भी छीन गया है। हमको पक्का रोजगार क्या होता है, हमको इसका परिभाषा नहीं पता है अभी तक कि पक्का रोजगार क्या होता है, कि दस हजार मिलना चाहिए। और वो भी प्रधानमंत्री के प्रधानमंत्री बोले थे कि हम लोग आप लोगों को पक्का रोजगार देंगे, आत्महत्याएं आप लोगों के लायक नहीं है। और उसके बाद उनके कहने के बाद इतने शिक्षा मित्र मरे, हमको तो ये समझ नहीं, आम पब्लिक एक तो मर जाता है तो कहते हैं ये मुआवजा मिलेगा वो मुआवजा मिलेगा। बारह हजार शिक्षा मित्र मिल मर गए, एक पैसे का उनको सहयोग, बाल बच्चे कहाँ अनाथ हो गए, कहाँ चले गए, इसका कोई पता नहीं चला।
ये सरकार से निवेदन है कि हमारा मांग वापस किया जाए।
अरे कुछ ऐसा किया जाए जिससे कम से कम प्रधानमंत्री के प्रधानमंत्री के बातों का तो भी मायना रखना चाहिए कि पक्का रोजगार देंगे हम।
अवस्था को देखते हुए बताइए, आज पचास और साठ साल के बीच में, पचास और साठ साल के बीच में
कोई पक्का रोजगार आज तक नहीं मिल।
बस आप देख सकते हैं कि सुबह से प्रदेश के कोने कोने से बड़ी संख्या में शिक्षा मित्र यहाँ आए हुए हैं। इको गार्डन इन शिक्षा मित्रों से खचाखच भरा हुआ है। इनके अंदर भीषण आक्रोश व्याप्त है, आक्रोश देखा जा रहा है। ये लोग मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर जाने की मांग कर रहे हैं, मुख्यमंत्री से वार्ता कराने की मांग कर रहे हैं। हालांकि इनके आक्रोश को देखते हुए पुलिस प्रशासन द्वारा इनके प्रतिनिधिमंडल की वार्ता कराई जा रही है। अब वार्ता क्या होती है, सकारात्मक होता है या इनके आ, मामला निगेटिव होता है, वो तो उस वार्ता पे डिपेंड करता है। किंतु इन शिक्षा मित्रों की माने तो यदि आज शासनादेश जारी नहीं हुआ तो ये लोग यहाँ से जाने वाले नहीं हैं, यहीं डटे रहेंगे। क्या नाम है भैया आपका?
पिंटू दुबे, सुल्तानपुर से।
कहाँ से हैं, क्या कहना चाहेंगे?
कहना लोगों को जो आए हैं डेढ़ लाख आदमी रोड पर हम लोग लेट शासन द्वारा उधर से मार दिया जाए, मरना इससे ही मर जाए हम लोग के, उससे अच्छा कुछ उससे अच्छा कुछ नहीं है सर। रोज दस हजार रुपए में बताइए कि क्या होने वाला है। आज आठ से एक रुपए भी आज तक बढ़ाया नहीं गया है। और ये बुलडोजर चलवा दें चाहे आज गोली चलवा दें, पूरे रहे हैं रोड पर।
सर हम लोग दो हज़ार एक से प्राथमिक विद्यालय में पढ़ा रहे हैं और योग्यता योग्यता के नाम पर हम लोग स्नातक हैं, टेट पास हैं, बी टी सी है और ए, एक एक लोग को वहाँ पर सत्तर हजार दिया जा रहा है, दस हजार दिया जा रहा है। सर आज हम लोगों का मानदेय बारह हजार हुआ होता है, बच्चे हमारे बड़े हो गए हैं, कहाँ गए हम लोग?
बहुत दर्द है,
हम लोग का जीवन इतना दर्द है सर कि आज हम लोग को गोली चला दे, मार दे, जलियांवाला बाग बना दे, मैं तैयार हूँ सर, बाली बाली मेरी चढ़ा दे, जलियांवाला बाग बना दे, ये सबको गोली चला दे, सब लोग मरने के लिए तैयार है सर। यहाँ पर
एकदम मरने के लिए तैयार हैं सर, आज आज एकदम आज एकदम मरने के लिए तैयार हैं, सब तैयार हैं, सब पूछिए, सब कोई ऐसा नहीं है जो सब सब तैयार हैं सर।
मरने के लिए सभी मरने के लिए तैयार, मरने के लिए सब तैयार हैं, सभी तैयार हैं मरने के लिए।
अरे अपने अधिकार की लड़ाई लड़िए, मरना कोई विकल्प होता है?
जी जी लड़ाई मुद्दा है।
सर कितना दिन कितना दिन अधिकार की लड़ाई लड़ेंगे? कल से आज तक कितना दिन लड़ाई लड़े?
आठ साल हो गया, अधिकारी तो मिल रहा है सर।
सर घुट घुट कर डाले, मर जाए सर, इससे ज्यादा क्या रह गया है अब।
उम्र तो बीत गई।
शिक्षा मित्रों का एक प्रतिनिधिमंडल प्रशासन ने यहाँ से भेजा हुआ है वार्ता के लिए। अब वार्ता इनके पक्ष में होती है या विपक्ष में होती है, किंतु यहाँ पर जो भीड़ है शिक्षा मित्रों की, इन लोगों की माने तो जब तक इनके अस्थायीकरण का शासनादेश नहीं मिल जाता है तब तक ये लोग यहाँ से उठने वाले नहीं है, हिलने वाले नहीं है और इनका यह धरना प्रदर्शन अनवरत ऐसे अब चलता रहेगा। ये लोग पूरी तैयारी के साथ आए हैं, राशन पानी सतुआ किसान लेके आए हैं।
गैस सिलेंडर तक लेके आए हैं। इन लोगों ने यह ठान लिया है कि आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में पुलिस बल यहाँ तैनात है। रोडों पर बैरियर लगा दिया गया है। इस रोड के आने जाने वाले मार्गों को रोक दिया गया है ताकि शांति व्यवस्था बनी रहे। शांति व्यवस्था के हेतु पुलिस के उच्चाधिकारी लगातार यहाँ पर कैंप कर रहे हैं। डी सी पी, ए सी पी सभी लोग यहाँ पर मौजूद हैं। इन शिक्षा मित्रों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं। फिलहाल डिपेंड करता है शासना इनके प्रतिनिधिमंडल की क्या वार्ता होती है, उस वार्ता के बाद इन लोगों का नया रुख सामने आएगा। सहयोगी सुनील कुमार पाल के साथ उमेश विश्वकर्मा, cnews bharat.
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए cnews bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।